नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रतीक्षा। गुजरात की राजनीति में पिछले 4 दशकों से बीजेपी और कांग्रेस एक दूसरे को टक्कर देते रहे हैं। आम आदमी पार्टी की एंट्री इतनी अच्छी हुई है कि उनकी चर्चा भी हो रही है। अब ये चर्चा तेज है कि आम आदमी पार्टी से किसे नुकसान होगा। इसमें कोई संदेह नहीं कि आम आदमी पार्टी की एंट्री से मुकाबला दिलचस्प और कड़ा दोनों हो गया है। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल इस बार गुजरात में पूरा जोर लगा रहे हैं। केजरीवाल यहां बीजेपी को चुनौती देते नजर आ रहे हैं। आम आदमी पार्टी पर बात करें इससे पहले आइए आपको बताते हैं कि फिलहाल गुजरात की सियासी तस्वीर क्या कहती है। साल 2017 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी और कांग्रेस का सीधा मुकाबला था। बीजेपी ने इस चुनाव में 99 सीटें जीती थी और उसे 49.05% वोट मिले थे। कांग्रेस ने 77 सीटें जीती। गुजरात की 182 विधानसभा सीटों में से 40 सीटें सुरक्षित हैं। 27 सीटें अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों और 13 सीटें अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए आरक्षित हैं। गुजरात में कांग्रेस के चुनाव हारने के बाद इसके कई विधायक बीजेपी में शामिल हुए। अब गुजरात विधानसभा में बीजेपी के 111 सदस्य हैं। कांग्रेस के सदस्यों की संख्या घटकर अब 62 हो गई है और एक एक सदस्य एनसीपी, भारतीय ट्राइबल पार्टी के हैं और एक निर्दलीय सदस्य है। यानी ये है पूरा जातीय समीकरण के साथ राजनीतिक रूप और रंग ढंग गुजरात में। अब बात करते हैं आम आदमी पार्टी की। आम आदमी पार्टी किसे नुकसान पहुंचाएगी, बीजेपी को या कांग्रेस को? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। आइए आपको बताते हैं कि जातीय समीकरण में आम आदमी पार्टी यानी आप कहां आती है। 1960 में गुजरात के गठन के बाद पहली बार 1973 में चिमन भाई पटेल गैर ब्राह्मण मुख्यमंत्री बने थे। इसके पहले जीवराज नारायण मेहता बनिया जाति से थे और बाकी के मुख्यमंत्री ब्राह्मण रहे हैं। ऐसा तब था जब गुजरात में ब्राह्मण 1% से भी कम था। चिमन भाई पटेल का मुख्यमंत्री बनना गुजरात और कांग्रेस के लिए बड़ी घटना थी। पिछले साल सूरत में नगर निगम के चुनाव में आम आदमी पार्टी ने 27 सीटें जीती थी। सूरत में बीजेपी मजबूत रही। केजरीवाल और मोदी की राजनीति में समानता है, लेकिन गुजरात में इनका दिल्ली मॉडल अब बिकता नजर आ रहा है और शायद इसलिए भी अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी की चर्चा हो रही है। गुजरात में पाटीदार यानी पटेल 14% हैं। पिछली विधानसभा में पटेल विधायक 30% थे और पटेल पारंपरिक रूप से बीजेपी को वोट करते रहे हैं या बीजेपी का वोट बैंक मान सकते हैं। अब आम आदमी पार्टी ने गुजरात में प्रदेश अध्यक्ष की कमान गोपाल इटालिया को दी है। गोपाल पटेल जाति से ही ताल्लुक रखते हैं। एक बड़ा दांव खेला है अरविंद केजरीवाल ने।
गुजरात में ओबीसी का वोट 45 से 50% तक है। गुजरात विधानसभा की कुल 182 सीटों में से ओबीसी का दबदबा 71 सीटों पर है। दलित 7% है और इन्हें पारंपरिक रूप से कांग्रेस का ही समर्थक माना जाता रहा है अब तक। अनुसूचित जनजाति 14.75% है और 37 विधानसभा क्षेत्रों में प्रभावी है। एसटी वोट कांग्रेस और बीजेपी के बीच बढ़ता नजर आता है। इस साल देखना है कि क्या होगा। 2012 में आम आदमी पार्टी बनने के बाद से अब तक दिल्ली और पंजाब में सरकार बन चुकी है। आम आदमी पार्टी की सरकार है और चल भी रही है। दिल्ली में तो 2 बार बन चुकी। दोनों जगह कांग्रेस को हराकर केजरीवाल ने सरकार बनाई है और मजबूती से बनाई है। अब तक बीजेपी को किसी राज्य से बेदखल करने में केजरीवाल नाकाम तो नहीं रहे हैं, लेकिन हाँ, गुजरात को हिंदुत्व की प्रयोगशाला जरूर कहा जाता है और बीजेपी ने बाकायदा इसमें एक्सपेरिमेंट्स किए हैं। अगर केजरीवाल यहां बीजेपी को मात देते हैं तो उनको राजनीति में इससे बड़ी कोई जीत नहीं हो सकती या नहीं मानी जाती, क्योंकि कांग्रेस पिछले 27 सालों में ऐसा नहीं कर पाई है। 1985 के बाद से अब तक कांग्रेस सत्ता में नहीं आई है। आम आदमी पार्टी बेहद मजबूती के साथ अब गुजरात के चुनाव में उतरी है और अरविंद केजरीवाल ने जबरदस्त दाव खेला है। देखना यह है कि अब कैसे आम आदमी पार्टी बीजेपी या कांग्रेस को नुकसान पहुंचाती है या यूं कहें अपना फायदा करती है।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।